हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका स्वागत करती हूँ DNP India में। इस वक्त की 10 बड़ी खबरों से हम आपको रूबरू कराएंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं खबरों का सिलसिला। बैंकों के वित्तीय सुधार के लिए केंद्र सरकार द्वारा किए गए सुधारों पर बोलते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को कहा है कि भारत का बैंकिंग क्षेत्र इस समय बहुत मजबूत है और देश की अर्थव्यवस्था को आगे ले जा सकता है। पीएम मोदी ने दिल्ली में निबद्ध ऋण प्रवाह और आर्थिक विकास के लिए तालमेल बनाने पर सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा है कि सरकार ने बीते 6 से 7 वर्षों में बैंकिंग सेक्टर में जो सुधार किए हैं वो बहुत बड़े हैं। मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी डेरा बाबा नानक पहुंच गए हैं। वो अपने कैबिनेट मंत्रियों के साथ टर्मिनल पर पहुंचे और इसके बाद पाकिस्तान स्थित गुरुद्वारा श्री करतारपुर साहिब के लिए रवाना हुए। कांग्रेस के पहले जत्थे में मुख्यमंत्री चरणजीत चन्नी के साथ विजय सिंगला, विधायक इंद्रबीर सिंह, हरप्रताप सिंह अजनाला के साथ 17 लोग शामिल हैं। उत्तर प्रदेश का पड़ोसी राज्य उत्तराखंड से 21 वर्ष पुराना संपत्ति विवाद गुरुवार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने चंद मिनटों में निपटा दिया। लखनऊ में सीएम आदित्यनाथ से साथ में भेंट के दौरान उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी ने 21 साल से लंबित मामले को उठाया। इसके बाद दोनों राज्यों के अधिकारियों ने दोनों मुख्यमंत्रियों के सामने सारे विवादों को निपटा दिया। भारतीय वायुसेना का हेलीकॉप्टर गुरुवार को दुर्घटनाग्रस्त हो गया है। वहीं जानकारी के मुताबिक भारतीय वायुसेना का Mi-17 helicopter पूर्वी अरुणाचल प्रदेश में दुर्घटनाग्रस्त हो गया। इसमें 2 पायलट और चालक दल के 3 सदस्य साथ थे। सूत्र के अनुसार चालक दल के सभी सदस्य और पायलट सुरक्षित हैं। इससे पहले कि हैदरपोरा मुठभेड़ राजनीतिक रूप लेता, उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने पूरे घटनाक्रम की सच्चाई सामने लाने के लिए मजिस्ट्रेट जांच के आदेश दे दिए हैं। अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर इसकी जानकारी देते हुए उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने कि हैदरपोरा मुठभेड़ जांच अतिरिक्त जिला आयुक्त रैंक के अधिकारी को सौंपी गई है। रिपोर्ट सामने आते ही सरकार उचित कार्रवाई करेगी। मुंबई पुलिस के पूर्व कमिश्नर परमबीर सिंह की याचिका पर गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई की है। सिंह ने याचिका दायर कर संरक्षण की मांग की है। इस पर कोर्ट ने कहा है कि परमबीर सिंह को फिलहाल संरक्षण नहीं मिल सकता है, पहले उनको बताना होगा कि वो कहाँ हैं। कोर्ट ने उन्हें 22 नवंबर तक का समय दिया है। अगली सुनवाई परमबीर सिंह को अपने ठिकाने की जानकारी देनी होगी। देश की राजधानी दिल्ली में गुरुवार को आंशिक रूप से बादल छाए हुए हैं। दिल्ली का न्यूनतम तापमान 11 डिग्री सेल्सियस और हवा की गुणवत्ता बेहद खराब बनी हुई है। भारतीय वायु विज्ञान विभाग यानी IMD के अनुसार इस सप्ताह दिल्ली NCR का न्यूनतम तापमान गिरकर 9 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है।
मध्य प्रदेश में आधी आबादी को कोरोना वायरस के खिलाफ टीके की दोनों खुराक मिल चुकी है। राज्य के लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने गुरुवार को बताया है कि सरकार ने बाकी बचे लोगों को 25 दिसंबर तक दोनों डोज उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा है। दिल्ली एनसीआर में बढ़ते प्रदूषण के कारण स्थिति लगातार चिंताजनक बनी हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने भी केंद्र और राज्य सरकारों को फटकार लगाई है और इस पर नियंत्रण के लिए कदम उठाने को कहा है। इसके बाद दिल्ली एनसीआर में कई कदम उठाए जा रहे हैं। हालांकि फिलहाल इसका कुछ फायदा नजर नहीं आ रहा। तमिलनाडु के कई हिस्सों में भारी बारिश का कहर जारी है। लगातार हो रही बारिश से जीवन अस्त व्यस्त हो गए हैं। वहीं बारिश का कहर थमने का नाम ही नहीं ले रहा। मौसम विभाग ने आज भी पुडुचेरी और कराईकल में भारी बारिश की संभावना जताई है। इसके चलते पुडुचेरी और कराईकल में आज सभी स्कूल और कॉलेज बंद रहे। आईएमडी के पूर्वानुमान के अनुसार पुडुचेरी में भारी बारिश के साथ साथ दिन भर काले बादल छाए रहे। खबरों की और जानकारी के लिए देखते रहिए DNP India. तब तक के लिए नमस्कार।